हे गाइस तो इस तरीके की designer dress आप भी बनाना सीख सकते हैं। बस आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, कंप्लीट वीडियो देखें। Hello friend, welcome back my channel. तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको वन कट में designer top की कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगी। आपको बस वन कट ही करना है और पूरी जो हमारी designer top है वो बन के रेडी हो जाएगी। तो देखिए सबसे पहले मैंने फैब्रिक को फोर फोल्ड में रख दी हुई है और ये ये ना मैं आपको हर साइज के अकॉर्डिंग बनाना बताऊंगी। तो अब जितनी भी आपकी लेंथ है ना टॉप की उतना ले ले, प्लस उसमें एक इंच एक्स्ट्रा ले ले सिलाई के लिए मार्जिन। अब इसके बाद यहाँ पे आपको शोल्डर ले लेनी है और शोल्डर के साथ ही आपको स्लीव की लेंथ भी ले लेनी है। तो जितनी भी आपकी लेंथ हो पूरी आप शोल्डर से लेके बाजू तक नाप सकते हो। और अब इसके बाद नीचे से मैंने छः इंच पर मार्क किया। जिस तरीके से हम आर्म होल लेते हैं ना छः इंच, उस तरीके से हमें यहाँ भी ले लेना है। अब यहाँ पे चेस्ट मैंने लिया है, चेस्ट की फोर्थ भाग ले लेना है, प्लस उसमें जितना आप लूजिंग रखना चाहते हो उतना ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे ना सात इंच हमारी चेस्ट है, तो अब इसके बाद मैंने यहाँ पे दस इंच ले ली हूँ। और कमर भी हमें उसी तरीके से कमर की फोर्थ भाग प्लस दो इंच एक्स्ट्रा मैंने ली हुई है। अब यहाँ से ना तीनों मार्क को हमें इस तरीके से राउंड में लेते हुए मिला देना है। देखिए कुछ इस तरीके से ऊपर से हमें हल्के हाथों से राउंड में लेते हुए नीचे तक मिला देना है। तो अब यहाँ पे ऊपर मैं कट कर दे रही हूँ, ये हमारी शोल्डर वाली पार्ट हो गई है। और ये देखिए कुछ इस तरीके से कमर की फोर्थ भाग, चेस्ट की फोर्थ भाग और आर्म होल लेते हुए मैंने अच्छे से मिला दी हुई थी। देखिए फ्रेंड कुछ इस तरीके से यहाँ पे मैं कट कर ले रही हूँ। और हर साइज के अकॉर्डिंग ना आपको इसी तरीके से कट करनी है। बस आपको हर साइज के अकॉर्डिंग आपकी जो है लेंथ ले लेनी है, शोल्डर ले लेनी है, चेस्ट ले लेनी है और कमर ले लेनी है। और अब इसके बाद यहाँ पे मैं नेक के लिए चार इंच लंबाई में ली हूँ और इसकी चौड़ाई ढाई इंच ली हूँ। और इस तरीके से फ्रंट और बैक दोनों ही साथ में मैंने कटिंग कर दी हुई है। देखिए कुछ इस तरीके से फ्रेंड। और अब इसके बाद इसे ओपन करके मैं दिखा दे रही हूँ। ओपन करने के बाद ना कुछ इस तरीके से इसकी ये फाइनल लुक है। देखिए कुछ इस तरीके से। और अब इसके बाद ना मैं क्या करूँगी, गले के लिए उरेब की पट्टी मैंने कटिंग करी है जो कि गले गले की हमने सेटिंग करनी है। तो देखिए इस तरीके से हमें स्टिच लगाना है। और ये मैं आठ इयर्स बेबी के लिए बना रही हूँ, एट इयर्स बेबी गर्ल के लिए बना रही हूँ। तो आपको हर साइज के अकॉर्डिंग, बड़े हो या फिर बच्चे हो, हर साइज के अकॉर्डिंग इसी तरीके से आपको मार्क करनी है। तो देखिए फ्रेंड अब यहाँ पे ना सबसे पहले मैं गले पे ये जो हमारी पट्टी थी ना इसे मैं जॉइंट कर दे रही हूँ, स्टिच कर लगा ले रही हूँ। तो देखिए मैंने स्टिच लगा ली है। अब इसके बाद इसके कॉर्नर पे ना एक और सिलाई लगा लेनी है हमें। और सिलाई लगाने के बाद ना इसे हमें अंदर फोल्ड कर देना है। देखिए उल्टे की साइड हमें डबल फोल्ड रखते हुए इस तरीके से स्टिच कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड इसी तरीके से ना मैं बैक पार्ट भी रेडी कर लूँगी और फ्रंट और बैक दोनों हमारा सेम ही रहेगा, कुछ भी हमें चेंजेस नहीं करनी है। और अब इसके बाद जो हमारी साइड वाली जो मैंने राउंड में लेते हुए कट करी थी ना उस पर हमें सिलाई लगानी है। तो उससे पहले मैं हमें ना फ्रंट और बैक दोनों की शोल्डर जॉइंट कर लेनी है फ्रेंड। मैंने बैक में भी नेक जो है वो फिनिशिंग कर ली थी और अब दोनों को हमें इस तरीके से अच्छे से जॉइंट लगा देने हैं शोल्डर को।
तो देखिए अच्छे से सेटअप करते हुए डबल सिलाई लगाते हुए हमें शोल्डर अटैच कर लेने हैं कुछ इस तरीके से। और अब इसके बाद जो हमारी साइड की खुली हुई भाग है ना, इसे हमें फोल्ड डबल फोल्ड में करते हुए स्टिच कर लेना है। आप चाहें तो पीको भी करा सकते हो, कर सकते हो फ्रेंड, पर मैं इसे ना मशीन से ही फोल्ड कर ले रही हूँ। तो देखिए कुछ इस तरीके से डबल या सिंगल लेयर हमें फोल्ड करते हुए ना स्टिच कर लेना है दोनों साइड में। तो देखिए फ्रेंड कुछ इस तरीके से ना अच्छे से सेटअप करते हुए मैं यहाँ पे राउंड में मिलाते हुए स्टिच लगा ले रही हूँ। और ये इस तरीके से करने से भी ना बहुत ही अच्छी, मतलब अगर आप पीको करते हो तो भी या फिर इस तरीके से सिलाई करते हो तो भी फिनिशिंग अच्छी आएगी। तो देखिए फ्रेंड एक तरफ मैंने सिलाई लगा दी हुई है, अब सेम इसी तरीके से ना दूसरी तरफ भी मैं फोल्ड करते हुए सिलाई लगा देती हूँ। तो ये ऑलमोस्ट हमारी ना आधा कंप्लीट हो चुकी है, बस हमें नीचे ना पट्टी अटैच करनी है। तो गाइस जैसा कि मैं आपको बार बार बता रही हूँ, आप हर साइज के अकॉर्डिंग इसी तरीके से कट कर लें। बहुत ही इजी और आसान तरीका है फ्रेंड इसे बनाना, और उतना ही ज़्यादा आसान तरीका है इसे वियर करना, पहनना। तो देखिए अब यहाँ पे मैंने फोल्ड करते हुए स्टिच लगा लिया है। अब नीचे की पट्टी हमें इसमें जॉइंट करनी है। तो देखिए पट्टी के लिए ना आपकी जितनी भी मतलब पूरे राउंड में आप नाप ले, कमर से लेके पूरे पीछे तक नाप ले आप, जितनी भी आपकी लंबाई आ रही है ना, सॉरी फ्रेंड गोलाई आ रही है, उतनी ही लंबी आपको ना यहाँ पे पट्टी की कटिंग कर लेनी है। तो देखिए अब दोनों के सेंटर को ना सेंटर से मिलाते हुए हमें सेंटर पे मार्क कर लेना है और दोनों के सेंटर को सेंटर से मिलाते हुए हमें इस तरीके से पट्टी को जॉइंट कर लेना है फ्रेंड। देखिए यहाँ पे कुछ इस तरीके से मैंने जो हमारी टॉप है उसे मैंने सीधे के साइड रखा है और इस फैब्रिक को उल्टे के साइड जॉइंट कर लिया था। अब दोनों की ये जो हमारी किनार वो है फ्रेंड साइड की फैब्रिक है ना, इसे हमें इस तरीके से उल्टे की साइड फोल्ड करते हुए ना यहाँ पे हमें देखिए इस तरीके से बेल्ट की तरह हमें स्टिच कर लेना है फ्रेंड। तो देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे मैं स्टिच लगा ले रही हूँ, बस हमें यहीं तक स्टिच लगानी है। और सेम इसी तरीके से अब इसे हमें पलट देना है फिंगर की हेल्प से, तो इस पर बड़ी अच्छी फिनिशिंग आ जाती है। अब सेम इसी तरीके से ना मैं दूसरी तरफ भी कर लूँगी। तो देखिए फ्रेंड इसे भी मैं उल्टे की साइड रखते हुए ना यहाँ पे स्टिच लगा ले रही हूँ। देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे मैं स्टिच कर ले रही हूँ। बस ये जो ओपन भाग जितना है ना उतना ही हमें स्टिच लगानी है और इसके बाद इसे पलट लेना है। अब ये जो बीच की हमारी एक्स्ट्रा फैब्रिक है ना, इसे हमें फोल्ड करते हुए उसी सिलाई के ऊपर रखते हुए देखिए उल्टे के साइड हमें इस तरीके से इसे फोल्ड हमें अंदर के साइड करते हुए उसी सिलाई के ऊपर ना हमें सिलाई लगा लेनी है। तो इस तरीके से अगर आप करोगे ना तो बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आ जाती है फ्रेंड। देखिए यहाँ पे इसी सिलाई के ऊपर मैं अच्छे से सेटअप करते हुए ना यहाँ पे सिलाई लगा ले रही हूँ और ये हमारी कंप्लीट हो चुकी है फ्रेंड। और इसी तरीके से ना मैं बैक पार्ट पे भी जो ये हमारी बेल्ट है वो अटैच कर लूँगी। और ये देखिए इसकी फाइनल लुक है फ्रेंड, ये बिल्कुल ओपन है ना वन कट में हमारी, और वन कट हमारी कटिंग और स्टिचिंग दोनों ही कंप्लीट हो गई है। तो देखिए अब मैं यहाँ पे आपको वेयर करके दिखा दे रही हूँ। और जैसा कि मैं आपको हर बार बोल रही हूँ फ्रेंड, ये हर साइज के लिए आप बना सकते हो। तो देखिए वो जो हमारी फ्रंट वाला बेल्ट है ना, उसे हमें बैक में अटैच करना है और जो बैक वाला बेल्ट है उसे हमें फ्रंट में मतलब गांठें लगाते हुए सेट कर देना है। तो ये देखिए कितनी ज़्यादा खूबसूरत सी हमारी टॉप की डिज़ाइन बन के रेडी हो गई है और साथ में मैंने पेंट भी बनाई है। अगर आप सीखना चाहते हैं तो कमेंट करें। वीडियो को लाइक, शेयर।
ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ। चैनल को सब्सक्राइब कर ले। Thanks for watching.